Hey guys, my name is Salman Sayyed and स्वागत है आपका मेरे चैनल में जिसका नाम है bankrupt Nomad. रिसेंटली मैंने नाम चेंज कर दिया है। यहाँ पे अभी फ़िलहाल मुझे अमेरिका में एक साल हो गया है और इस एक साल में मैंने आपको बहुत सारी खूबसूरत चीज़ें दिखाई है, पर जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो तो मैंने आपको अभी तक दिखाई नहीं, जो कि है मेरा कॉलेज। तो यहाँ पे मैं पढ़ाई करने आया हूँ और एक साल हो गया मुझे, मैंने आपको अभी तक मेरा कॉलेज नहीं दिखाया। तो आज के वीडियो में मैं आपको वही दिखाने वाला हूँ, मेरा कॉलेज, जो कि आप पीछे देख सकते हो। मेरे जो बहुत प्यारी बिल्डिंग है वो है westminster college और आज का वीडियो पूरा उसी पे होने वाला है। तो चलो घूमते हैं Westminster college. Westminster college में अराउंड थर्टी नाइन फैसिलिटीज़ है और ये कॉलेज अबाउट थर्टी नाइन एकड़ की जगह में फैला हुआ है। वैसे तो कॉलेज स्टार्ट हुआ था सन अठारह सौ पचहत्तर में, पर यहाँ की सबसे पुरानी बिल्डिंग है ये Converse Hall. Converse Hall building बनी सन उन्नीस सौ पाँच से उन्नीस सौ बारह तक। इस बिल्डिंग में admission department, art studio, बहनकेन रूम और क्लासरूम्स है। फिर कॉन्वर्स हॉल के सामने है कॉन्वर्स सर्कल और रिचर्ड कॉमन्स। यहाँ पे आप बैठ के स्टडी कर सकते हो या फिर अपने फ्रेंड्स के साथ जस्ट चिल आउट कर सकते हो। अलग अलग सीज़न में यहाँ का जो व्यूज़ है वो बदलता रहता है। जैसे पतझड़ में पूरा ऑरेंज एंड रेडिश हो जाता है, विंटर में वाइट एंड समर में ग्रीन एंड कलरफुल। कॉमन से अटैच एंड कॉन्वर्स बिल्डिंग के एग्जैक्ट ऑपोजिट में है शॉ स्टूडेंट सेंटर। इस बिल्डिंग में कॉलेज की कैंटीन एंड हॉल एरिया है, जहां पे आप बैठ के खा सकते हो, पढ़ाई कर सकते हो या फिर अपने फ्रेंड्स के साथ चिल आउट कर सकते हो। इस बिल्डिंग में बहुत सारे अलग अलग देशों के झंडे लगे हुए हैं जो रिप्रेजेंट करते हैं यहाँ के स्टूडेंट्स और उनकी डाइवर्सिटी को। फिर इस बिल्डिंग में है कॉलेज का स्टोर, जहाँ से आप books, study material, T shirts या फिर जो भी कॉलेज के मर्चेंडाइल्स है वो आप खरीद सकते हो। फिर शॉ बिल्डिंग में है स्टूडेंट करियर सेंटर, जहाँ से आप करियर से related guidance such as finding and preparing for internship या फिर आफ्टर कॉलेज लाइफ की गाइडेंस ले सकते हो। शॉ सेंटर के पीछे है health, wellness and athletic centre. इस बिल्डिंग में फिटनेस एंड एथलेटिक लाइफ से रिलेटेड चीज़ें हैं, जैसे कि gym, swimming pool, artificial rock climbing, basketball and volleyball ground.
फिर health wellness and athletic centre के सामने है ये college का ग्राउंड। यहाँ college की स्पोर्ट्स टीम प्रैक्टिस और उनकी जो घरेलू मैच होते हैं वो खेलती है। फिर यहाँ से आगे जाएंगे तो आता है मालस्टेम एम्फी थिएटर, जो कि एक ओपन थिएटर है। फिर इस ओपन थिएटर से एक रास्ता ऊपर की तरफ जाता है और यहाँ पे है westminster college की लाइब्रेरी। इस लाइब्रेरी को जियावले लाइब्रेरी कहते हैं, जो बनी थी सन नाइनटीन नाइंटी सेवन में। लाइब्रेरी में हज़ारों से ज़्यादा बुक्स है, स्टडी के लिए एरियाज है जैसे कि काउच, बहुत सारी चेयर्स, क्यूबिकल्स और फिर पर्सनल रूम। फिर इस लाइब्रेरी में बहुत सारे कंप्यूटर्स और recently install three D printers है। अगर आपको I T या कंप्यूटर से रिलेटेड कोई भी इशू है तो इस बिल्डिंग में I T department का मेन ऑफिस भी है। लाइब्रेरी के सामने है ग्लोबल ऑफिस, इंटरनेशनल स्टूडेंट की हेल्प के लिए बना है। एज एन इंटरनेशनल स्टूडेंट आपको कोई भी प्रॉब्लम, क्वेश्चंस या सपोर्ट चाहिए then this is the place for you. फिर लाइब्रेरी के राइट साइड में है ये college की famous bridge, the Black Bridge. Black Bridge के दूसरी साइड में अगर आप जाओगे तो यहाँ पे है ये तीन इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स जो मोस्टली college के स्टूडेंट्स के हाउसिंग के लिए है। तो हम फिर से कॉन्वर्स बिल्डिंग पे आते हैं और यहाँ से अगर हम राइट में जाएंगे तो जो फर्स्ट बिल्डिंग है number twenty three Meldrum science centre है। साइंस और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड स्टडी यहीं पे होती है। फिर उसके ऑपोजिट में है ऑलवेल हॉल और फिर आगे जाएंगे तो फॉस्टर हॉल और उसके सामने है पायन जिम्नाजियम एंड लास्ट में है the Jewett Center for the Performing Arts.
अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं और मैं और इम्पोर्टेंट बिल्डिंग्स दिखाता आपको। तो यहाँ से अगर सामने की तरफ इधर जाएंगे, अगर आप मैप में देखो तो ये है बेसिस सेंटर सामने मेरे, जहाँ पे मैं जा रहा हूँ। बेसिस सेंटर एक्चुअली पहले ओल्ड लाइब्रेरी थी college की, पर अभी ये जो स्टूडेंट्स के लिए लाइक अ क्लासरूम एरिया है और इसमें भी एक कैफेटेरिया है। बेसिस सेंटर के बाजू में थोड़ा सा आगे पे ये एक छोटी सी आर्टिफिशियल वॉल है जहाँ पे आप वॉल क्लाइंबिंग की प्रैक्टिस कर सकते हो। उसके ये साइड में एक क्लासरूम है, एक राइट साइड में, फिर उसके लेफ़्ट साइड में एक और बिल्डिंग है जो कि ये वाली मेन बिल्डिंग, इसको कहते हैं Gore business of school building, जो कि मोस्टली बिजनेस से रिलेटेड जो भी पढ़ाई होती है वो सब इस बिल्डिंग में होती है। गोर बिजनेस ऑफ स्कूल जो बिल्डिंग है उसके अभी अंदर जाते हैं हम लोग और अंदर से मैं आपको दिखाता हूँ कि क्लासरूम कैसी है, क्लास कैसी दिखती है यहाँ पे, क्योंकि मेरी अभी क्लास होने वाली है थोड़े टाइम में, तो मैं आपको वही दिखाता हूँ कि वो क्लास कैसी होती है।
बिल्डिंग के सबसे पहले अंदर आते ही ये जो दरवाज़ा है ये आपको लेके जाता है ऑडिटोरियम में। तो ये है बिजनेस स्कूल का ऑडिटोरियम। फिर बाहर आते हैं, फिर यहाँ से आगे जाएंगे तो यहाँ पे सारे क्लासरूम्स और प्रोफेसर्स के ऑफिसेस है। यहाँ पे अभी एक प्रोफेसर आ रहे हैं, उनको हाय बोलता हूँ। हाय माइकल किंग। फिर नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो एरिया है mostly finance and stocks related, पढ़ाई से रिलेटेड है। मुझे ये पार्ट ऑफ the building ऐसा लगता है कि ये फुल स्टॉक एक्सचेंज मार्केट है, स्टॉक मार्केट है। तो अभी चलते चलते मैं पहुंच गया मेरे क्लासरूम। I hope professor ना हो। तो ये है मेरा क्लासरूम जहाँ पे सिर्फ एक ही फ्रेंड है अभी फ़िलहाल। है जेन। ऐसा दिखता है क्लास।
तो ऐसा था मेरा कॉलेज दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मज़ा आया हो मेरा कॉलेज देख के। अगर आपके पास कोई सवाल है या कुछ भी आप पूछना चाहते हो कॉलेज के बारे में, या अमेरिका आप कैसे आ सकते हो, स्कूल का प्रोसेस क्या होता है, तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दो। मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके सवालों के जवाब दे सकूं। अगर आपको मज़ा आया हो ये वीडियो देख के तो please give a thumbs up. अगर आप नए हो इस चैनल पे तो don't forget to subscribe, क्योंकि मैं कोशिश करता हूँ आपको अमेरिका दिखा सकूँ, आपको अमेरिका के कल्चर दिखा सकूँ, यहाँ की लाइफस्टाइल दिखा सकूँ, और वो भी सब हिंदी में। तो अगर आप Hindi Me America देखना चाहते हो तो प्लीज़ ज्वाइन करो इस चैनल को और click on that bell icon ताकि आपको मेरे पूरी नोटिफिकेशंस मिलते रहे। तो I will see you soon. तब तक के लिए मेरे प्यारे दोस्तों, लाइफ में जो करना है करो, but don't forget to stay happy. और हाँ, दुआ में याद रखना। बाय।